नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का एक और नई वीडियो में। तो जहां सेंट्रल government एम्प्लॉयज़ जो अब तक डिमांड कर रहे थे कि nps को हटाकर OPS को लागू कर दिया जाए, यानी नेशनल Pension Scheme की जगह old pension scheme को वापस से लाया जाए, तो वहीं सरकार ने अभी 24 अगस्त को एक नया खिलौना पकड़ा दिया है UPS के नाम से, unified pension scheme, जिसको सरकार बता रही है कि वो nps से काफ़ी बेहतर है और आप लोगों को काफ़ी शिकायतें इससे कम हो जाएंगी। तो अगर आप इसको डिटेल से समझेंगे तो आपको पता चलेगा कि एक बहुत बड़ा स्कैम किया जा रहा है। आज हम इस वीडियो में पूरी डिटेल में समझेंगे कि OPS में आपको क्या मिलता था, nps में आपको क्या मिल रहा था और UPS जो भी लाया गया है उसमें क्या-क्या मिलने की बात की जा रही है और किस तरीके से उसको nps से बेहतर बताया जा रहा है, लेकिन असल में वो किस तरीके से आपके लिए इतना फ़ायदेमंद साबित नहीं होगा। तो चलिए शुरू से शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए, यहाँ मैं बात करूँगा सबसे पहले OPS की, old pension scheme की, जो अब तक चल रहा था, जो कब तक था, 2004 तक जो था, यानी 2004 तक जितने भी government एम्प्लॉयज़ थे उनको old pension scheme के तहत Pension की बहाली की जाती थी जब वो रिटायर हो जाते थे 60 ईयर्स पे, ठीक है। तो ये सबसे बेस्ट है, अगर government एम्प्लॉयज़ के लिए देखा जाए तो उनके लिए सबसे बेस्ट है old pension scheme. इसके तहत आपको 50% of the last drawn salary, यानी लास्ट महीने में आप जो सैलरी उठाओगे अपने retirement के समय पे, उसका आधा यानी उसका 50% आप आपको एज अ Pension दिया जाएगा, ठीक है। और उसके साथ भी जो महंगाई भत्ते लगते चले जाएंगे और उससे इंक्रीमेंट होता चला जाएगा। तो इस तरीके की उसमें yojana थी, तो वो सबसे बेस्ट थी government एम्प्लॉयज़ के लिए, ठीक है। और उसमें जो आपको Pension के लिए एलिजिबिलिटी थी उसमें भी 20 साल की सर्विस सिर्फ करनी थी, ठीक है। तो ये हो गई old pension scheme की बात। अब आइए बात करते हैं आगे। तो देखिए, अगर आगे हम बात करें तो सबसे पहले बात करते हैं अभी जो फिलहाल में चल रही है, जो old pension scheme के बाद यानी 2004 के बाद से जो लाया गया NPS national pension scheme, उसकी बात करते हैं कि उसमें क्या प्रावधान थे और क्या उसमें सरकारी कर्मचारी को मिल रहा था, क्या नहीं मिल रहा था, क्या फ़ायदा था, क्या नुकसान था, क्या कंप्लेंट थी, सारी चीज़ों को देखते हैं। तो देखिए, नेशनल Pension स्कीम के तहत जो सरकारी कर्मचारी थी, सरकारी कर्मचारी हैं उनको 10% कंट्रीब्यूशन करना पड़ता था अपनी बेसिक पे का प्लस डीए का, ठीक है। और 14% आपको government देती थी। ये हो गया एम्प्लॉय का, ये हो गया government का। तो इस तरीके से अगर मैं एक 4600 ग्रेड पे एम्प्लॉय की जोड़ूँ, ठीक है, तो इस तरीके से लगभग लगभग 16,000 17,000 के आसपास प्रति माह एक अमाउंट जमा हो रहा था, जो अमाउंट सरकार Pension फंड मैनेजर को देती थी, जो मार्केट लिंक्ड इंस्ट्रूमेंट्स में डालते थे और मार्केट के हिसाब से वो पैसा ग्रो किया जाता था, ठीक है। तो इस तरीके से हर साल में अराउंड 2 लाख रुपए जमा होते थे। ये nps के तहत था, जो 4600 ग्रेड पे की है, उसी हिसाब से आप अपने ग्रेड पे के हिसाब से ऊपर नीचे कर सकते हैं, लेकिन मोटा मोटी यही था कि 10% एम्प्लॉय का जाता था, 14% आपको सरकार देती थी, ठीक है। तो ये चल रहा था नेशनल Pension स्कीम में। अब इसमें अगर हम देखें कि इसमें क्या पैसा आपका बन रहा था, क्या मिल रहा था, इसका थोड़ा गणित अगर हम समझें तो देखिए, अराउंड अगर आप 2 लाख रुपये प्रति माह दे रहे हैं और लगभग लगभग अगर आप 30 साल की सर्विस भी करते हैं तो आप अपने पूरे जीवन सर्विस, जितनी भी सर्विस है आपकी पूरी सर्विस में अराउंड 60 लाख, मैं सब अप्रॉक्स बात करूंगा, एक मोटा मोटी बात करेंगे, इसको एग्जैक्टली लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये 60 लाख रुपए आप इन्वेस्ट कर देंगे, ठीक है। और ये 60 लाख रुपए जब मार्केट लिंक इंस्ट्रूमेंट्स में निवेश किया जाएगा तो आपको अराउंड 10% की ग्रोथ मिल सकती है, क्योंकि जो मार्केट लिंक में रिस्क ज़्यादा होता है तो रिवॉर्ड भी ज़्यादा है, इसलिए हमने एक अप्रॉक्स 10% की ग्रोथ पकड़ी है इस पर। तो ये 60 लाख आपका 30 वर्षों में अराउंड 3.5 करोड़, 3.6 करोड़ बन जाएगा। तो ये एक आपका कॉर्पस खड़ा हो जाएगा, ठीक है। और nps में क्या था, जब आप रिटायर हो गए साठ वर्ष की उम्र में तो आपका जो कॉर्पस बनेगा, इस कॉर्पस में से आप सिक्सटी परसेंट घर ले जा सकते हैं, ठीक है, एक ही बार में लमसम आप विड्रॉ कर सकते हैं। तो टू पॉइंट टू करोड़ आपको retirement में एक साथ लमसम मिल जाएगा, ठीक है। और ये जो बचा हुआ फोर्टी परसेंट है, इस जो लगभग लगभग वन पॉइंट फोर करोड़ हो रहा है, ये एनुइटीज़ में निवेश किया जाएगा, जो ग्रो होके आपकी Pension बनेगी, इसको आप डिवाइड करके आपको मंथली Pension दी जाएगी, ठीक है। तो अगर हम एक रफली पकड़ें कि दस साल की अगर Pension इससे कैलकुलेट की जाए, ठीक है, एक रफली पकड़ रहे हैं, तो अगर आप साठ पे रिटायर हो रहे हैं तो सत्तर तक का हम पकड़ते हैं, तो इसमें कितना बनेगा आपका Pension, एक लाख बीस हज़ार आपकी प्रति माह Pension बन जाएगी। अगर दस साल इसको डिवाइड करेंगे दस साल में और हर एक माह में बारह माह, यानी एक सौ बीस महीने में डिवाइड करेंगे तो ठीक है, ये लगभग लगभग एक लाख बीस, एक लाख बीस हज़ार आपका प्रति माह का Pension इसके तहत बन जाएगा, नेशनल Pension स्कीम के तहत, जहां आपको एक साथ लमसम टू पॉइंट टू करोड़ और फिर प्रति माह वन पॉइंट टू लैक्स, ठीक है। ये हो गया नेशनल Pension स्कीम का डिटेल। अब बात करते हैं ये जो नया इंस्ट्रूमेंट लाया गया, नया खिलौना दिया गया है, जिसको बताया जा रहा है कि ये नेशनल Pension स्कीम से बेहतर है, ठीक है, जिसका नाम है Unified Pension Scheme. नए नए नाम दे दो, O P S, N P S, U P S, फिर एक नया ले आओ A B C D P S, ऐसे करते करते नए नाम देने से डिटेल नहीं बदल जाएगी, फ़ायदा नुकसान वो नहीं बदल जाएगा। आपको चेंज करना ही था, आप पुरानी स्कीम में ही चेंजेस ला के सेम स्कीम इंप्लीमेंट कर सकते थे, नया नया सिर्फ जुमला बिखेरने से कुछ होने वाला है नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर जो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन है वो सेम रहने वाला है दस परसेंट, जो Unified Pension Scheme है इसके तहत, तो दस परसेंट एम्प्लॉय देगा। और यहाँ पर जो एम्प्लॉयर यानी जो government है उसका कंट्रीब्यूशन बढ़ने वाला है। इसका कंट्रीब्यूशन पहले जो फोर्टीन परसेंट था nps में, वो अब होने वाला है साढ़े अट्ठारह परसेंट, ठीक है। तो यहाँ पर तो आप दिखा रहे हो कि आप कंट्रीब्यूशन बढ़ा रहे हो, ठीक है, लेकिन एक्चुअल में देखिए यही तो गेम है, यही तो पूरा हैक है। अगर आप समझेंगे इसको तो ये आपको साइकोलॉजिकली मैनिपुलेट कर रहे हैं, आपको दिखा रहे हैं कि आपको ज़्यादा परसेंटेज दे रहे हैं, कंट्रीब्यूशन बढ़ा रहे हैं, लेकिन एक्चुअल में जब आप गणित करेंगे तो आपको पता चलेगा कि रियलिटी क्या है, ठीक है। आइए हम पूरी गणित करते हैं, फिर देखते हैं क्या सही क्या गलत, कौन अच्छा कौन बुरा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दस परसेंट हमने एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन ले लिया, साढ़े अट्ठारह परसेंट सरकार का कंट्रीब्यूशन ले लिया। लगभग लगभग जो आपका नेशनल Pension स्कीम में प्रति माह सोलह सत्रह हज़ार बन रहा था, इसमें उन्नीस बीस हज़ार के अराउंड बनेगा प्रति माह। तो ये जैसे जैसे आपका पे बढ़ेगा, इंक्रीमेंट लगेगा, तो इसमें भी इंक्रीमेंट होगी थोड़ी थोड़ी। तो हमने एक लमसम बीस हज़ार पकड़ा है, तो बीस हज़ार का आप एक साल का जोड़ेंगे तो दो लाख चालीस हज़ार आप पर एनम कंट्रीब्यूट करेंगे अपने इस कॉर्पस में, अपने इस UPS के अंडर में, ठीक है। तो UPS में अगर आप तीस साल सर्विस करते हुए पैसा जमा करें तो आपका इन्वेस्टमेंट कितना हो जाएगा, बहत्तर लाख रुपए का, जो नेशनल Pension स्कीम में आपका अराउंड साठ लाख रुपए हो रहे थे। तो अगर आप बहत्तर लाख इसको इन्वेस्ट करेंगे तीस साल में, जो UPS के तहत रहेगा, तो इसमें अगर हम एक अप्रॉक्सीमेट ग्रोथ रेट पकड़ें आठ परसेंट की, अब आप कहेंगे हमने इसमें आठ परसेंट क्यों पकड़ा है और नेशनल Pension स्कीम में दस परसेंट क्यों पकड़ा है, तो देखिए जो नेशनल Pension स्कीम थी वो हमारा मार्केट लिंक इंस्ट्रूमेंट्स में लगने वाला था, तो उसमें ग्रोथ की अपॉर्चुनिटीज़ थोड़ी ज़्यादा थी। क्यों? क्योंकि उसमें रिस्क भी ज़्यादा इन्वॉल्व था। लेकिन ये वाला जो है ये सेफर इंस्ट्रूमेंट्स में लगाया जाएगा, तो जो हमारी बाकी इंस्ट्रूमेंट्स है, पीपीएफ है, जीपीएफ है और भी एफडीज़ है, ये सारे जो government इंस्ट्रूमेंट्स है, इसमें अराउंड अराउंड आठ परसेंट के अराउंड ही सबको ग्रोथ मिलती है। तो हमने एक लम अप्रॉक्सीमेटली आठ परसेंट पकड़ा है, क्योंकि सारे इंस्ट्रूमेंट्स में अराउंड सेम ही परसेंट ग्रोथ मिलती है।
जो government वाले इंस्ट्रूमेंट है यहाँ पर, ठीक है। तो आठ परसेंट के हिसाब से ये बहत्तर लाख आपका तीस तीस साल में तीन करोड़ के अराउंड पहुँच जाएगा। तो यहीं पर आप देख लीजिए डिफरेंस, जो nps के तहत आपका साढ़े तीन करोड़, थ्री पॉइंट सिक्स करोड़ बन रहा था, जिसमें से टू पॉइंट टू करोड़ आपको लमसम स्टार्टिंग में ही मिल जा रहा था, ठीक है। वहीं दूसरी तरफ UPS में आपका तीन ही करोड़ रुपए बन रहे हैं, जिसमें से आपको घर ले जाने के लिए कितना मिलेगा, आप रिटायर होंगे तो उसमें से आपको सिक्सटी परसेंट मिलने वाला है क्या? नहीं, क्योंकि government ने इसके ऊपर कोई भी क्लैरिफिकेशन ही नहीं दिया है, तो एक भी रुपये आपको इसमें से घर ले जाने के लिए नहीं मिलेगा, तो ये नील हो गया, ठीक है। यहीं पे आपका बहुत बड़ा लॉस हो गया, ढाई करोड़ रुपये आप यहीं पीछे हो गए। अब बात करते हैं कि किस तरीके से nps बेहतर है या UPS बेहतर है। अब गणित करते हैं, अब तो समझ में आ गया कि nps के तहत हमारा कंट्रीब्यूशन क्या होने वाला है, UPS के तहत हमारा कंट्रीब्यूशन क्या होने वाला है, ये चीज़ें हमें क्लैरिफाई हो गई, ठीक है। अब आगे देखते हैं, तो देखिए अगर एक छियालीस सौ ग्रेड पे की जॉब पकड़ेंगे हम, जिसका बेसिक चौवालीस नौ सौ है, ठीक है। अब 2026 में अगर हम एक पे कमीशन की बात करें तो पे कमीशन बैठेगा तो लगभग लगभग हर पे कमीशन में डबल के अराउंड बेसिक हो जाती है, जो दस दस साल पे बैठती है, हर दस साल के अंतराल पे, ताकि महंगाई से लड़ने के लिए इनकी पे रिवाइज की जा सके, ठीक है। तो 10 साल बाद यानी 2026 में ये बेसिक हो जाएगी नब्बे के अराउंड, छत्तीस में हो जाएगी एक अस्सी, छियालीस में हो जाएगी तीन साठ और छप्पन के अराउंड हो जाएगी सात बीस। तो छप्पन के अराउंड जब retirement होगी लोगों की, ठीक है, जो इस समय रहेंगे छब्बीस में, जिनकी छब्बीस से पहले पहले बीस के अराउंड, बाईस के अराउंड जो सर्विस स्टार्ट किए होंगे छियालीस सौ ग्रेड पे, और छप्पन के अराउंड retirement होगी उनकी, तो उनकी बेसिक रहेगी सात बीस। अब इसमें बाकी कंपोनेंट ऐड हो जाएंगे, वो डिफरेंट है, ठीक है, डी ए वगैरह सब वो डिफरेंट हो जाएगा, सिर्फ बेसिक होगा सात लाख बीस हज़ार। अब देखते हैं दो हज़ार छप्पन की बात करते हैं, जब आप रिटायर होंगे तब कहाँ क्या आपका फ़ायदा होगा। तो आपको तभी के उस हिसाब से सोचना है ना कि उस समय आपका बेनिफिट किसमें ज़्यादा होगा, उस हिसाब से आपको प्लानिंग करनी है। तो अगर दो हज़ार छप्पन में आप देखें आपकी बेसिक सैलरी रहेगी सात लाख बीस हज़ार, ठीक है। इसमें अगर हम Pension किसमें बेहतर बन सकता है वो देखें तो nps में जैसा कि हमने अभी ऊपर सब चेक किया, गणित लगाई थी हमने कि ढाई करोड़ आपको लमसम मिल जाएगा, फिर वन पॉइंट फोर करोड़ के आपकी एन्युटी में निवेश करके आपकी Pension अराउंड वन पॉइंट टू लाख प्रति माह बनेगी, ठीक है, जिसमें आपको कोई भी डी ए वगैरह का कंसेप्ट नहीं दिया हुआ है। वहीं आपका UPS में प्रति माह आपकी जो, अ, Pension बनने वाली है वो थ्री पॉइंट सिक्स लाख बनने वाली है, ठीक है। अब ये देखिए जो सेवन पॉइंट टू लाख आपका बेसिक होगा, इसका फिफ्टी परसेंट की बात की गई है ना कि आपको एश्योर्ड Pension दिया जाएगा UPS के अंदर, वो बेसिक का फिफ्टी परसेंट है, तो यानी इसका फिफ्टी परसेंट हो गया थ्री पॉइंट सिक्स लाख प्लस आपका डीआर भी मिलेगा आपको, यानी डियरनेस रिलीफ, जो आपकी महंगाई बढ़ती रहेगी उस समय उससे फाइट करने के लिए भी पैसा आपका ग्रो करेगा, ठीक है। तो ये एक अमाउंट बनेगा। अब आप कहेंगे इस हिसाब से तो UPS बेहतर दिख रहा है, ज़्यादा पैसे मिल रहे हैं, लेकिन आप ये भी तो देखिए कि nps में आपको ढाई करोड़ भी स्टार्टिंग में ही मिल गया, यानी इतना बड़ा अमाउंट अगर आपको मिलता है तो आपके कोई भी इंपॉर्टेंट काम हुआ, घर बनवाना हुआ, कुछ भी बिजनेस एस्टेब्लिश करना हुआ, पोस्ट retirement कोई एक्टिविटी करनी हुई, जो भी आपके प्लानिंग्स हैं आप उसको कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर करना वो मुश्किल है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर आपके पास कोई भी बड़ा, अ, लमसम अमाउंट आपको नहीं दिया जा रहा है। अब बात करते हैं कि ये टू पॉइंट फोर करोड़ अगर UPS से मुझे कवर करना है तो कितना समय UPS से लग जाएगा। अगर आप UPS में एनरोल हैं तो लगभग लगभग पाँच से छः साल आपको कहीं तो कहीं नहीं गया, पाँच से छः साल ईजिली आपका लग जाएगा ये ढाई करोड़ रिकवर करने में। यानी यही ढाई करोड़ जो nps में आपको at the time of retirement ही मिल जा रहा है, वही कवर करते करते आपको इसमें पाँच छः साल और लग जाएंगे, ठीक है। और ये पाँच छः पाँच छः साल में अगर आप nps में हो तो यहाँ अस्सी लाख आपको प्रति माह की सेल, अ, Pension जोड़ते जोड़ते अस्सी लाख और जमा हो जाएंगे। फिर ये अस्सी लाख जमा करने के लिए आपको यहाँ पर तीन साल और लग जाएंगे। यानी आप टोटल कह सकते हो जब आपकी एज सिक्सटी सिक्स है तब आप nps में एटी लाख प्रॉफिट में रहोगे, ठीक है। और जब आपकी एज अराउंड सिक्सटी फाइव सिक्सटी six है तभी भी आप इसमें सिक-, अ, जो UPS है उसमें आप सिर्फ ढाई करोड़ ही ये वाला जो है वो रिकवर कर पाओगे, या अस्सी लाख पीछे ही रहोगे। फिर जब आपकी एज 68 69 रहेगी, इस पर आप लोग, आप दोनों में सेम पे पहुंचोगे, तब जाके आप ये 1.2 करोड़ रिकवर कर लोगे, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर देखिए ये 1.2 करोड़ आपका रिकवर हो गया, ये यहाँ पे 1.2 करोड़ बनेगा, तब इस पॉइंट पे आप सेम लेवल पे आ जाओगे 68, 69, 70 अप्रॉक्स की एज में, ठीक है। तो ये है पूरा का पूरा गेम, समझ गए आप ना। एक बार मैं आपको ये पूरी चार्ट, इसको ये वाला चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से एक्सप्लेन कर देता हूँ कि 2056 में आपकी बेसिक सात लाख बीस हज़ार होगी और सात लाख बीस हज़ार के अनुसार उस समय आपकी अगर Pension देखी जाए तो nps वालों का और UPS वालों का क्या रहेगा। तो nps वाले का जो Pension रहेगा वो 1.2 लाख रहेगा। ये 1.2 लाख कैसे पता चला, ये हमने देख लिया था कि किस तरीके से हमारा three point six lakh, three point six crore बनेगा कॉर्पस, उसमें से 2.4 करोड़ आपको लमसम मिल जाएगा, 1.4 करोड़ जो है वो आपका सेपरेट एन्युटी में डाला जाएगा, जिससे आपकी 10 साल की Pension को डिवाइड करके अप्रॉक्स 1.2 लाख बन रहा था। और ये 3.6 लाख प्लस डीआर बनेगा। UPS में वन थ्री पॉइंट सिक्स कैसे आया, ये इसका 50% है प्लस डीआर, ठीक है। तो ये हमें समझ में आ गया। अब nps में जो पैसा मिल रहा है लमसम ढाई करोड़, इसको वसूलने में UPS के थ्रू पाँच से छः साल लग जाएंगे और इन पाँच छः साल में nps भी आपको 80 लाख और दे देगा, ठीक है। ये 80 लाख और मिल जाएंगे। तब ये 80 लाख और बटोरने के लिए और दोनों को सेम लेवल पे आने के लिए आपको तीन साल UPS में और डालना पड़ेगा। आप तीन साल UPS में और डालोगे तो आपको लगभग लगभग 1.2 करोड़ मिल जाएगा। और यहाँ पर आपको यानी कि छः तीन नौ नौ में यहाँ पर आपको 1.2 करोड़, यानी इस पॉइंट पे 68 69 की एज पे आप दोनों में सेम लेवल पे पहुँच जाओगे। लेकिन आपने ये देखा कि UPS में वही पैसा आपको स्लो रेट पे मिल रहा है, टुकड़ों टुकड़ों में मिल रहा है, लेकिन nps में आपको स्टार्टिंग में ही एक बड़ा लमसम अमाउंट दे दिया गया था, तो वो आपके लिए बेनिफिशियल है। उसको आप बैंक में डालिए, ग्रोथ करिए, इन्वेस्ट करिए, बिजनेस डालिए, घर के काम करवाइए, घर बनवाइए, जो भी आपकी पोस्ट retirement रिस्पॉन्सिबिलिटी है, लाइबिलिटी है, एक्टिविटी है, जो भी है आपको करना, आप कर सकते हैं। तो एक हिसाब से अगर आप 69 68 एज तक की बात करें तो डेफिनेटली nps बेहतर है एज़ कंपेयर टू UPS, ठीक है। अब यहाँ हम बात करेंगे लाइफ एक्सपेक्टेंसी की। एक केस है जहाँ पर UPS nps को बीट कर जाएगा। अगर आपकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी 70 से 80 से 90 जितना भी रहे, जितना ज़्यादा आप जी सकें, उस केस में आपको UPS बेनिफिशियल होगा, क्योंकि 68 69 तक तो nps बेनिफिशियल देख लिया हमने। अब आगे बात करें, अब आगे जब 70 की एज क्रॉस हो जाएगी तो उसमें तो 1.2 लाख ही मिल रहा है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर तो बढ़ते चला जाएगा, डियरनेस रिलीव मिलेगी, 3.6 लाख है, तो उसके बाद UPS बेहतर है। 70 प्लस की एज में अगर आप अलाइव हैं और लंबा जीते हैं तब UPS बेहतर है, ठीक है, क्योंकि तब आपको 3.6 लाख ये तो बढ़ बढ़ जाएगा, 3.6 से ज़्यादा ही हो जाएगा, लेकिन फिलहाल कैलकुलेशन के आप लिए आप समझिए यहाँ पर, और ये 1.2 लाख ही रहेगा, तो उस केस में फिर UPS जीत जाएगा। तो आप समझ गए किस, लेकिन अभी इंडिया की लाइफ एक्सपेक्टेंसी क्या चल रही है मुझे आप बताइए। इंडिया की लाइफ एक्सपेक्टेंसी इस वक्त 68 ईयर्स चल रही है, यानी एवरेजली एक ह्यूमन बीइंग 68 ईयर्स जिएगा। तो अगर आप 80 साल जीते हैं तब आपके लिए UPS फ़ायदेमंद रहेगा, लेकिन कहीं आप 65 में निपट गए, 70 में निपट गए, तो आपके लिए UPS थोड़ा सा नुकसानदेह साबित हो सकता है, और nps आपको मिल जाता तो आप अपने बहुत सारे काम पहले ही ख़त्म कर लेते हैं, निपटा लेते, कुछ कर लेते हैं, है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब आप खुद समझदार हैं कि आपको जीवन में क्या करना है, कैसे करना है, उस समय आपको क्या किन चीज़ों की आवश्यकता होगी, पैसों की आवश्यकता होगी नहीं होगी, क्या आपके गोल्स हैं, उसके ऊपर आपका डिसीजन है। अगर आपको लगता है कि आप अस्सी नब्बे साल जी सकते हैं तो आप डेफिनेटली UPS ज्वाइन करिए। लेकिन अगर आपको डाउट है कि यार सेवेंटी प्लस तो मुश्किल है, आज तक तो साठ पैंसठ के बाद हालत ख़राब हो जाती है, तो nps एक बेटर ऑप्शन है। लेकिन इन सब में सबसे बेस्ट है OPS. अगर सरकार OPS फिर से लागू करती है तो सबसे बेस्ट है, यही सबसे बेस्ट स्कीम है सरकारी एम्प्लॉयज़ के लिए, ठीक है। तो यही था पूरा, हमने बात कर लिया कि किस तरीके से जो UPS का ये नया खिलौना पकड़ाया गया है, इसमें क्या कमियां हैं, ये किस तरीके से nps से भी कमज़ोर है और किस तरीके से OPS सबसे बेस्ट था, सारी बातें हमने कर ली है। और इस तरीके की और भी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस पे हम आए दिन फाइनेंशियल फाइनेंस की वीडियोस, करियर की, जॉब्स की, फिटनेस की सारी वीडियोस लेके आते रहते हैं। तो ऐसी और वीडियोस देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करिए। हम मिलेंगे अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।